Good morning student, class 10 subject science chapter first chemical reaction and equation. Balance chemical equation. आज हम कुछ और एग्जांपल से रिएक्शन को बैलेंस करना सीखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड को क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट। क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट। राइट हैंड साइड को क्या बोलते हैं? प्रोडक्ट। सबसे पहले हम इन सबको क्या कर देते हैं? अलग अलग करते हैं कि रिएक्टेंट साइड एटम कितने हैं और प्रोडक्ट साइड एटम की नंबरिंग क्या है। सबसे पहले हम एफ ई, उसके बाद में क्या लेते हैं? हाइड्रोजन, उसके बाद में ऑक्सीजन। रिएक्टेंट साइड आयरन कितना है? एक। हाइड्रोजन कितना है? दो। ऑक्सीजन कितना है? एक। आयरन यहाँ पे कितना है प्रोडक्ट साइड? थ्री। हाइड्रोजन कितना है? टू। और ऑक्सीजन कितना है? फोर। इसका मतलब हमारा यहाँ पे हाइड्रोजन क्या है? इक्वल है दोनों साइड। रिएक्टेंट साइड भी टू है और प्रोडक्ट साइड भी इक्वल है, इसलिए हमें इसको एक बार छेड़ना नहीं है। तो ये क्या हो गए? इक्वल। अब क्या है, यहाँ पे थ्री है product side, reactant product side तो एफ ई थ्री है और हमारे रिएक्टेंट साइड एफ ई वन है, तो यहाँ पे थ्री है। यहाँ पे रिएक्टेंट साइड हमें थ्री लाने के लिए हम ए को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि थ्री आ जाए? थ्री से। वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? थ्री। जहाँ पे कमी होती है वहाँ साइड हम क्या है? थ्री लगा देंगे। एफ ई साइड क्या लगा देंगे हम? थ्री। ठीक है, क्योंकि हमारे पास क्या है कि प्रोडक्ट साइड तो थ्री है और रिएक्टेंट साइड हमारे पास कितना था? एफ ई वन। तो हम, हम थ्री, रिएक्टेंट साइड भी थ्री लाने के लिए वन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि थ्री आ जाए? थ्री, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? थ्री। जहाँ पे कमी होती है तो एफ ई साइड क्या है? थ्री लगा देंगे। तो यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे एफ ई कितने हैं? थ्री, और यहाँ पे कितना है? F E three. उसके बाद में हमारे पास क्या है, इस साइड क्या है? ऑक्सीजन फोर है, इस साइड वन है। तो हमारे पास क्या है कि हमें रिएक्टेंट साइड फोर लाने के लिए हम एक को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? फोर से, ताकि हमारे पास रिएक्टेंट साइड भी फोर आ जाए और प्रोडक्ट साइड भी फोर आ जाए। तो जहाँ पे कमी है वहाँ पे हम क्या लगा देंगे? यहाँ पे फोर। अब देखो ध्यान से, देखो इस रिएक्शन को, हमारे एफ ई यहाँ पे कितने हैं? थ्री, और यहाँ पे भी एफ ई कितने हैं? थ्री। यहाँ पे क्या है देखो, ये जो पैर में होती है इसको, इससे हम क्या करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई होती है हमेशा। ठीक है, तो चार दूनी आठ, हाइड्रोजन कितने हमारे? आठ। कितने हो गए हाइड्रोजन? चार मल्टीप्लाई टू आठ। और मैंने ये बताया था कि यहाँ पे क्या है, अगर ऑक्सीजन के आगे चार लिखा है या हाइड्रोजन के आगे चार लिखा है, इसका मतलब चार ही हमारे पास ऑक्सीजन है, चार ही हमारे पास हाइड्रोजन है। ठीक है, तो हमारे पास ऑक्सीजन कितने हैं? चार। ठीक है, हाइड्रोजन के पैर में है टू, तो इसके मतलब क्या है कि यहाँ पे क्या है, चार दूनी आठ। ठीक है, आठ तो हमारे पास हाइड्रोजन हो गए, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स कितने हैं? चार। ठीक है, ऑक्सीजन हमारे पास कितने हैं? चार, और हाइड्रोजन कितने होंगे? आठ।
और प्रोडक्ट साइड कितने हाइड्रोजन? टू। तो हमें क्या है, इधर साइड में हमें कितने लाना है? आठ। तो हम क्या है, यहाँ पे आठ है और यहाँ पे दो है। तो हम आठ लाने के लिए दो को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? चार से। दो को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? चार से। तो क्या हो जाएगा हमारे पास? हाइड्रोजन भी कितने हो जाएँगे? आठ। ठीक है? तो यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन आठ थे और यहाँ पे हाइड्रोजन दो है। तो हमें हाइड्रोजन साइड आठ लाने के लिए हमें दो को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि आठ आ जाए? चार से। तो दो चौके आठ। ठीक है? कुछ और रिएक्शन करके देखते हैं। जैसे हमारे पास क्या है? B C L two plus H two S O four B A S A O four H C L ठीक है? हमारे ये इधर लेफ़्ट हैंड साइड को क्या बोलते हैं? रिएक्टेंट और राइट हैंड साइड को प्रोडक्ट। तो हमारे पास B A C L H S O B A हमारा कितना है? एक। यहाँ पे भी एक। क्लोरीन कितना है? दो। सल्फ़र की क्लोरीन इधर साइड कितना है? एक। हाइड्रोजन कितना है? दो। इधर साइड एक। सल्फ़र कितना है यहाँ पे? एक। यहाँ पे सल्फ़र एक। ऑक्सीजन कितने हैं? फोर। यहाँ पे भी कितने हैं? फोर। इसका मतलब हमारा क्या है? बैलेंस। ठीक है? हमारे क्या है? क्लोरीन और हाइड्रोजन हमारे पास बैलेंस नहीं है। तो जब हाइड्रोजन और क्लोरीन को यहाँ पे दो है, यहाँ पे भी दो है तो एक को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारे पास इधर साइड भी दो आ जाए? तो एक को दो से मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारे पास यहाँ पे दो है तो एक को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारे पास प्रोडक्ट साइड भी दो आ जाए। तो हम क्या है, दो से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। जहाँ पे कमी है वहाँ पे हम दो लिख देंगे। इसका मतलब यहाँ पे दो ही हाइड्रोजन होंगे और दो ही क्लोरीन। देखो रिएक्शन हुई या नहीं बैलेंस। बी ए वन है, यहाँ पे भी वन है। सी एल यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी क्या है, मैंने बताया था आगे दो लिखने से इसका मतलब दो ही हाइड्रोजन है और दो ही क्लोरीन है। ठीक है, हाइड्रोजन यहाँ पे दो, यहाँ पे भी हाइड्रोजन दो है। सल्फ़र एक है, सल्फ़र एक, ऑक्सीजन फोर है, ऑक्सीजन फोर है। Thanks.